नमस्कार दोस्तों, आज की इस video में आप सीखेंगे whatsapp में lock kaise lagaye। तो दोस्तों, आप अपने फ़ोन को चाहे वो चार्जिंग में लगाते हो या फिर कहीं भी छोड़ देते हो तो आपकी कोई भी पर्सनल डिटेल देख सकता है, आपकी चैट पढ़ सकता है। तो इसके लिए आप अपने whatsapp को और भी सिक्योर कर सकते हो और उस पर lock लगा सकते हो। तो आपके, आपको इसके लिए कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करना है, आपको सिर्फ अपने whatsapp ओपन कर लेना है। तो हम कर लेते हैं whatsapp ओपन और आपको यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक कर देना है और इसके साथ ही आपको यहाँ सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, अब आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस खुल जाएगा, आपको यहाँ अकाउंट पे क्लिक कर देना है। तो इसके साथ ही आपको नेक्स्ट प्राइवेसी पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, अब आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस खुल जाएगा, आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट लॉक, इस पे आपको क्लिक कर देना है और इसके साथ ही आपको यहाँ पे ऑन कर देना है। तो फ्रेंड्स, हमारा फिंगरप्रिंट जो कि ऑन हो जाएगा, हम अपने फिंगरप्रिंट सेंसर पे अपनी उंगली को टच कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं मैंने टच किया और हमारा फिंगरप्रिंट लग गया। तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन शो करेंगे, इमीडिएटली यानी कि आपका lock जैसे ही आप whatsapp से बाहर जाओगे lock लग जाएगा। तो हम इमीडिएटली कर देते हैं जो कि ये बेटर है। और ये आफ्टर वन मिनट, इसका मतलब है एक मिनट तक lock नहीं लगेगा। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको दिखा देता हूँ आपके whatsapp में lock enable हो चुका है। तो मैं जाता हूँ बैक, बैक और फिर बैक। तो फ्रेंड्स, मैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पे आ चुका हूँ जो कि होम स्क्रीन है और इसके बाद whatsapp को ओपन करता हूँ। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो कि whatsapp में lock enable हो चुका है, टच द फिंगरप्रिंट सेंसर. तो मैं अगर टच करता हूँ तो देख सकते हो आप सभी lock खुल चुका है। तो इस तरीके से आप भी अपने whatsapp में lock लगा सकते हो बिना थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड किए। तो ऐसे आप इसे यूज कर सकते हो। अगर मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं। इसी के साथ ही जय हिंद, वंदे मातरम।